हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। चलते हैं आपके अपने चैनल technical ALOK में। आज आप लोग समझिएगा कि E-Shram card से आप लोगों को क्या फ़ायदा होने वाला है। यदि आप E-Shram card बनवाना चाहते हैं तो उससे आपको क्या बेनिफिट होगा, क्या आप यूएन नंबर यानी E-Shram card बनवाने योग्य हैं या नहीं, E-Shram card किन किन लोगों के लिए एलिजिबल है, उससे क्या फ़ायदा है, तो यही इसी टॉपिक पे आज का हमारा वीडियो होने वाला है। तो हमारे चैनल technical ALOK को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें, क्योंकि ऐसे ऐसे वीडियो हम हमेशा लाते रहते हैं, तो हमारे सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। हाँ तो फ्रेंड्स, तो हम बता दें कि आप लोगों को E-Shram card बनवाने से क्या-क्या प्रॉफिट है। तो हम अपनी भाषा यानी अपने लोकल भाषा में आप लोगों को समझा दें कि E-Shram card एक केंद्र सरकार का जारी किया गया पोर्टल है, जिस पे आप जा कर के अपना E-Shram card यानी यूएएन नंबर 12 अंक का एक नंबर होता है, जैसे आधार कार्ड पे 12 अंक का होता है, वैसे ही आप एक कार्ड बनवा सकते हैं। उससे आपको बहुत सारा लाभ यानी बेनिफिट मिल सकता है। तो वही आप लोगों को बता दें कौन-कौन सा बेनिफिट आपको मिलेगा। तो आप लोग जानते होंगे कि पिछले लॉकडाउन में यानी कोविड नाइन्टीन का जो समय चल रहा था, तो उस समय ऑटोमेटिक लोगों के खाते में पाँच पाँच सौ रुपये आ गए थे। तो कुछ ही लोगों ने, कोई कोई लोग जो थे बोले कि, कि कैसा पैसा आ जा रहा है, हम तो कहीं अकाउंट दिए नहीं है। तो वो पैसा जनधन के जो भी अकाउंट ओपन हुआ था उन्हीं के खाते में आ गया था। तो वैसे ही एक E-Shram card पोर्टल है जिस पे आप अपना रजिस्ट्रेशन कराते हैं यानी कार्ड अपना बनवाते हैं, तो उसमें आपका अकाउंट नंबर, आप किस पर्पस से ये बनवाना चाहते हैं, आप कौन सा रोजगार है या आपको रोजगार है या नहीं है, आप क्या करते हैं, कृषि का क्या कार्य करते हैं, या आप जो भी आपको छोटा-मोटा रोजगार है उसमें जो है देना पड़ता है। तो वैसे ही सरकार के जो रीजन में आ, यदि सरकार जो भी सरकार है उसके कोटा में आपका जो है रजिस्ट्रेशन हो जाता है कि आप क्या करते हैं, कौन सा वर्क करते हैं। तो इसी वर्क को देखकर सरकार अपना जो है एक डाटाबेस तैयार करेगी और उसी के हिसाब से आपको जॉब यदि देना हो या जो भी पैसा देना हो तो आपको सीधे आपके अकाउंट में जमा करा देगी। यदि पूरे अपना देश में यदि कोई भी योजना लॉन्च होता है, उसका यदि प्रॉफिट कुछ है तो सबसे पहले आपको प्रॉफिट मिलेगा। तो यही हमारे जो E-Shram card आप बनवाते हैं तो ये तो इसका लाभ हो गया। तो ये भी बता दें कि कौन-कौन से लोग इसे बनवा सकते हैं, कौन-कौन से लोग इसको बनवाने के लिए एलिजिबल है। तो सबसे पहले कि यदि आप किसी कंपनी में वर्क कर रहे हो और आपका यूएएन नंबर जारी हो गया हो, यानी आप जो ईपीएफ का लाभ ले रहे हैं, तब तो आप इसमें रजिस्ट्रेशन नहीं करा सकते हैं। यदि आप प्रवासी मजदूर हैं, अपने घर पे काम कर रहे हैं या कहीं भी आप ईपीएफ का लाभ नहीं ले रहे हैं, तब आप E-Shram card का लाभ ले सकते हैं। यदि आप असंगठित यानी असंगठित मजदूर हैं, आप किसी कंपनी से नहीं जुड़े हैं, आप कोई भी ईपीएफ का लाभ नहीं ले रहे हैं, तो ये आप जो है बनवा सकते हैं और इसका लाभ ले सकते हैं। तो ये वीडियो हमारा कैसा लगा हमारे कमेंट सेक्शन में बताएं और हमारे चैनल technical ALOK को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबा दें, क्योंकि ऐसे ऐसे वीडियो हम हमेशा लाते रहते हैं। तो हमारे सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।